नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का यूर रोज चैनल पर आज का वीडियो होगा बिजनस डेवलप्मेंट एक्जेक्यूटीव के बारे में आज के वीडियो में आपको इनके बारे में कुछ जानकारी देने वाला होगा किस तरीके से ये जॉब होती है और किस तरीके से आप एक BDE याने की बिजनस डेवलप्मेंट एक्जेक्यूटीव बन सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे लिए निस से पहले अगर कर दीजिए फटाक से दोस्तों तो एक बिजनस डेवलप्मेंट एक्जेक्यूटीव जो पद होता है या जो एक इनसान होता है जो इस पद को संभाल रहा है इस जॉब को कर रहा है उसका में फोकस क्या रहता है उसका में फोकस रहता है कि वो रिसर्च करें मार्केट में उ उसका काम होता है कि वो छहाँ भी चीज म्मीं है जो बाते बाते करके और गना बना बिजनेश क के लिए ढ़ाद करा लीए और अगर है एक रीसपोंसिबल परसंड जो मैंने बिजनस की डूद के लिए वो एक बिजनेश सेनुने। executive होता है, so अगर ऐसे देखें तो समझ आता है कि इनका काम है नई leads ढूनना, नई opportunities ढूनना और उसके लिए customer से बातें करना, sales को promote करना और services को promote करना, so कैसे वे differ करते हैं, आप समझ गया होंगे sales executive से कि वो आगे का काम है, business development executive जो होगा, आपको एक नया responsibilities जानते हैं, इस business development executive की ताकि आपको और अच्छे से clear हो सकती है, क्या क्या responsibilities आ सकती है देखिए, कभी भी किसी भी अगर business की बात करेंगे, तो उसमें एक पहला कदम जो होता है, customer तक आपके पास एक product रखा हुआ है, आपको उसे बेचना है, आपने marketing करा रखी है बट अभी भी काफी सारे ऐसे areas हैं, जिनको capture करना होगा, जहां पर खुद से जाकर के बात करनी होगी कि हमारा product इस तरीके का है, आपको इसको यूज़ करना चाहिए, तो ये business development executive है, जो पहला कदम बढ़ाते हैं जो नई जगा सर्च करते हैं कि भाई, हाँ, इस जगा पर हमारा product बीच सकता है हमारे जो नए customers बन सकते हैं ये ये लोग हैं, जो इस तरीके की services यूज़ करते हैं simple example ले लेते हैं दोस्तों, एक software company का, जिसको अपना software कहीं पर बेजना है तो marketing उन्होंने कर दिये लेकिन अभी भी companies उन्हों तक आएंगी नहीं तो ये business development executives जो होते हैं वो उन्हें call के तुरू, mails के तुरू whatsapp के तुरू, या जा करके उनसे मिलते हैं, उनको समझाते हैं अपने products के बारे में, उनसे lead generate करते हैं उनके मन में एक जो है attraction पैदा करते हैं आपके product के लिए जो भी चीज़ है वो आपको explain करना होगा कि आप कैसे इस product को use कर सकते हैं उसके बाद काम आता है sales executive का जो कि उसे close करेगा जो पहला कदम होता है, वो BDE का होता है, चलिए गानते हैं इनकी कुछ skills के बारे में जो की जरूरी होगी अगर आप एक BDE बनना चाहते हैं, आप पहला कदम लिना चाहते हैं, उसके लिए क्या skill होगी पहली बात तो दोस्तों आपको नए लोगों से मिलने में ज़्यादा परिशानी नहीं होनी चाहिए, आप सभी को पता है कि initial stage पर कुछ करना, कुछ कदम उठाना थोड़ा सा जादा खतर ना गया, थोड़ा सा जादा डराव ना बोल सकते हैं, आप थोड़ा सा hesitate करते हैं इन चीज़ने करने में इफ आप एक sales executive है, आपके पास पहले से tough हो जाता है, इसलिए आपकी जो communication skill है, वो भी अच्छी खासी होनी चाहिए, तो पहली बात आपके अंदर hesitation थोड़ा कम होना चाहिए, और दूसरी बात आपके अंदर communication skill आपकी जो है काफी बढ़िया होनी चीज़, ताकि आप अच्छी से explain कर सके आप product के बारे में, आपको कम से कम business knowledge तो होना ही चाहिए, अब देखे मैं यह नहीं कहूंगा बहुत अच्छा business knowledge की भाई बिल्कुल आप जाते हैं और sales complete करके यादे, आपके अंदर basic knowledge भी है, आप explain कर सकते हैं अपने product को लोगों के questions का answer दे सकते हैं और कैसे business चलता है, वो आपको अगर पता है, तो आप जो है एक BDA के लिए suitable person है, अगर आपको एक background है, जिसमें आपने मतलब business किया हुआ है, या पहले पहले भी कोई job करी है, तो आपको थोड़ा बहुत experience होता है, कि नए लोगों से कैसे मिलना होता है, और कैसे उने product के बारे में जानकारी देनी है, अब दोस्तों बात आती है, negotiation skills की, आपको as a BDA negotiate करते भी आना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी customers हो जाते हैं, जो कि initial stage पर ही अपना नेगोशेट करना शुरू कर देते हैं, मोल भाव करना शुरू कर देते हैं, अगर आप उन्हें समझा रहें कि हमारी अगर आप एक final product का, final pricing पर लेका रहा जाते हैं, तो उसके बात सामने वाले के इसके पास आपका next step जो लेने वाला इंसान, उसके पास scope नहीं बचता है, नहीं बचता है, तो आपको ये चीज आनी चाहिए, कैसे आप उस चीज को थोड़ा आगे लेकर जाए, नेको shade भी कर सकें, और आगे वाले के लिए इसको छोड़ दें, दोस्तों इस जॉब में सिर्फ यहीं तक बात सिमीत नहीं होती, थोड़ी बहुत creativity भी आपके अंदर जरूरी है, थोड़ी बहुत नहीं कहूंगा, बहुत ज़्यादा creativity, आपको क्योंकि market research भी करनी होती है, आपको नए areas जोनने भी होते हैं, और उन जगा पर आपको points भी करने होते हैं, चीज़ें, mark करनी होती है, यहाँ यहाँ पर आप इस तरीके से अपनी services को बेश सकेंगे, और एक चीज़ जो है दोस्तों वो आनी ही ज़रूरी है, यह problem solving skills, आपके अंदर problem को solve करने की छमता होनी चाहिए, बहुत बार हर एक जिस भी जगह पर आप जाएंगे BD के सामने बहुत सारी problem साती, क्योंकि आप जो है first time जो होता है, वो या तो emails के जरीए होता है, या फिर phone calls के जरीए होता है, तो आपको वहाँ पर भी बहुत सारी problem जहलनी पड़ सकती है, customer कई बार irritated होते हैं, किसी दू चीज आ नहीं चाहिए कि कैसे आप उनसे बात कर सके और उनकी problems को भी solve कर सके, अब उनकी problems को आप solve नहीं कर सकते हैं, लेकिन आपके काम में अगर problem आ रही है, तो कैसे आपको problem solve करके आगे बढ़के अपनी sale पर ध्यान देना है, तो दोस्तों अगर आप एक BD बनना चाते ह जिनमें ये options available होते हैं, जैसे pharmaceutical company में जाएंगे, तो वहाँ पर उनको भी BD की ज़रूरत होती है, जो initial stage पर उनके लिए नई opportunities ला सकें, इसके अलावा software companies में बहुत सारी opportunities रहती हैं, जिसमें BD के लिए आप apply कर सकते हैं, बहुत सारी consultancy services सिर्फ BD के उपर ही dependent होती है, तो अगर आप भी consultancy services में job करना चाते हैं, एक BD बनना चाते हैं, तो उसके लिए भी apply कर सकते हैं, मैं आपको कुछ sectors बता रहा हूं जिसमें आप apply कर सकते हैं, इसके अलावा telecommunication या फिर कहें infrastructure company या फिर कहें जो product related companies होती है, जिनके कुछ products होते हैं, चाहे वो car हो, चाहे वो sim card हो, चाहे वो mobile phone हो, चाहे वो bike हो, किसी भी product के लिए जो है BDE का होना आवश्यक होता है, सबी companies अपने अपने तरीके से चाहे वो BPO के तरी हो या फिर कहीं से भी BDE को job देती हैं, ताकि नए opportunities खूल सके हैं, अगर दोस्तों salary की बात करेंगे, एक BDE की तो जो आप जैसे 1000-80,000 तक भी एंकी payment हो सकती है, so I hope दोस्तों BDE के बारे में काफी कुछ आपको मिल चुका होगा, knowledge अगर आपको वीडियो पसंद आया, तो like जरू कीज़ेगा, subscribe जरू कीज़ेगा, और comment से किनल बताए, ये वीडियो कैसा लगा,